सो हेलो ट्रेडर्स, तो कैसे हो आप लोग, आ चुके हैं फिर से एक नई वीडियो पर। तो गाइस अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और यहाँ पर अभी मार्केट जो है कंप्लीट डाउन ट्रेंड पर है, लो के नीचे लो लग चुके हैं। अभी देख लेते हैं मार्केट यहाँ पर कहाँ तक वो जा सकती है। इनका टारगेट अभी ऊपर है, बैक टू बैक सेलर्स आए थे, हो सकता है ये भी बैक टू बैक ऊपर जा सकते हैं। यहाँ पर एक मॉर्निंग स्टार का पैटर्न भी बना हुआ है और कैंडल्स ने यहाँ पर गैप डाउन करके ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है। सो अभी देख लेते हैं, इसकी क्लोजिंग देखेंगे, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल पर ट्रेड करेंगे एंड इसको प्रॉब्लम कहाँ से है वो देखेंगे। बायर्स का मोमेंटम है गाइस एंड अभी देख लेते हैं इसकी क्लोजिंग कहाँ करवा रहे हैं, उसके बाद हम अगली कैंडल पर ट्रेड करेंगे जब मुझे यहाँ पर पता चल जाए कि वहाँ पर बायर्स की एंट्री है तभी मैं ट्रेड लूँगा, नहीं तो नहीं लूँगा मैं ट्रेड। अगर डोजी बनती है फिर भी नहीं लूँगा मैं यहाँ पर। Okay okay guys, okay candles वहीं पर आकर के रुक गई है। सो, यहाँ से मैं कॉल की ट्रेड प्लेस कर दिया हूँ गाइस कि वहाँ पर बायर्स उसको रख रहे थे वहीं पर कि भाई तुम वहीं पर रहो, तो उन्होंने वहीं पर क्लोजिंग की है जहाँ पर बार बार बायर पुश कर रहे थे वहाँ से कि भाई तुम वहीं पर रहो, उसके नीचे मत आओ, वहीं पर उन्होंने क्लोजिंग की है। तो लाइक वहाँ से मैंने ट्रेड लिया है अपवर्ड डायरेक्शन की। पिछली कैंडल्स ने यहाँ पर एक हाई लगाया हुआ था प्रीवियस रेड कैंडल, तो लाइक यहाँ से मैंने एक ट्रेड ले लिया है। अभी देख लेते हैं इसकी क्लोजिंग, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल पर ट्रेड करेंगे गाइस, क्योंकि पीछे बायर्स का मोमेंटम है। मोमेंटम को हम कभी भी रिवर्स तो नहीं कर सकते ना, हमें पता है कि यहाँ पर एक डाउन ट्रेंड है मार्केट में। तो लाइक अभी देख लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल पर ट्रेड करेंगे गाइस। ओके एंड रिट्रेसमेंट बन चुके हैं ये अभी सेलर्स, एंड इसको अभी रिजेक्शन आई है, काफ़ी ऊपर से आई है गाइस रिजेक्शन। ओके अभी देख लेते हैं। ओके सो गाइस यहाँ से अपनी एक ट्रेड बनती है, ओके कॉल की, बट ट्रेड मैं नहीं ले पाया हूँ गाइस। ओके धोखे की वजह से, क्योंकि कैंडल्स ऊपर चली गई है। तो लाइक वेट कर लेते हैं, ट्रेड्स तो मैं यहाँ पर नहीं ले पाया हूँ कॉल की, बट कोई परेशानी वाली बात नहीं है गाइस। एंड देख लेते हैं इसको रिजेक्शन कहाँ से आएगी, एंड वो भी मैं यहाँ पर लगा देता हूँ इसको इस रेड कैंडल की अपर विक पर। सो यहाँ पर मैंने रख दिया इसको, क्लियरली मुझे दिख जाए, आज तो दिख ही नहीं रहा है कुछ। ओके यहाँ पर देख लेते हैं इसका ब्रेकआउट कर रहे हैं, इसको दिक्कत कहाँ से आ रही है। ओके ओके, वेट करना है गाइस, हमें पेशेंस रखना है मार्केट में, नहीं तो फिर लॉसेस हो सकते हैं। यहाँ से मैंने क्या किया कि एक कॉल की ट्रेड फिर से लगा दी है गाइस एंड अभी देख लेते हैं इसकी क्लोजिंग। एंड यहाँ पर मैंने फिर से ट्रेड लिया है क्योंकि वहाँ पर सेलर्स थोड़ी मुश्किल है कि वहाँ पर सेलर्स वीक थे, उतने खास रिजेक्शन नहीं आ रही थी कैंडल्स पर। तो लाइक यहाँ से मैंने कॉल की ट्रेड एक प्लेस की है, बट देखा जाए तो कैंडल की जो साइकोलॉजी है एक रिवर्सल की है। तो अभी देख लेते हैं इसकी क्लोजिंग कहाँ करवा रहे हैं, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल पर ट्रेड करेंगे। अभी इसको रिजेक्शन आई है उसकी अपर विक से। ओके लाइक अभी देख लेते हैं गाइस इसकी क्लोजिंग देख लेते हैं कहाँ करवा रहे हैं, उसके बाद अगली कैंडल पर ट्रेड करेंगे। देखो कि जो पिछली कैंडल्स है बायर की वो एक मारूबुजू कैंडल है, वो एक रिवर्सल का कैंडल है, साइकोलॉजी उसका वो रिवर्सल का ही होता है। अभी देखते हैं गाइस कुछ सेकंड्स बचे हुए हैं इस क्लोजिंग होने में। ओके ओके और इन्होंने क्लोजिंग कर दी है ऊपर। सो वह एक फेक ब्रेकआउट है, लाइक मुझे ऐसा लग रहा है कि वो एक फेक ब्रेकआउट है और मैंने ट्रेड प्लेस कर दिया है पुट की। कि क्यों गाइस ये फेक ब्रेकआउट है? जो उस सेलर्स की अपर विक है उसको उन्होंने फेक ब्रेकआउट किया है। पाँच सेकंड में लास्ट के क्लोजिंग होने में उसका ब्रेकआउट हुआ है और वो कैंडल रिवर्स हो सकती है क्योंकि अभी मार्केट में स्पिनिंग कैंडल्स भी बना हुआ है वहाँ पर, वह एक रिवर्सल कैंडल है जब मार्केट में ऊपर की ओर बनता है तो। बट यह मोमेंटम जो लेफ्ट लेग में है उसके बीच में है, तो लाइक अभी देख लेते हैं वहाँ से मार्केट रिवर्स भी हो सकती है क्योंकि यह एक डाउन ट्रेंड है। ओके तो सेलर्स तो आएंगे भाई बीच बीच में। अभी देख लेते हैं इसकी क्लोजिंग, उसके बाद हम नेक्स्ट कैंडल पर ट्रेड करेंगे गाइस। मैंने अभी तक तीन ट्रेड ली है, इसकी क्लोजिंग देख लेते हैं, उसके बाद हम ट्रेड करेंगे। और कैंडल्स ने गैप डाउन कर दिया है और मेरे पास गैप डाउन का रीज़न नहीं है तो मैं यहाँ पर वेट करूँगा क्योंकि पीछे से बायर्स का मोमेंटम है वो कभी भी अपना कैंडल्स बना सकते हैं गाइस। तो हमें बीच में रोक टोक नहीं करना है, बस वेट करना है और अपनी अपॉर्चुनिटी का यहाँ पर वेट करना है हमें। अभी देख लेते हैं इसकी क्लोजिंग का, क्योंकि यह कैंडल ग्रीन भी बन सकती है क्योंकि नीचे से मोमेंटम है बायर्स का। तो लाइक वेट कर लेते हैं गाइज, यहाँ पर सेलर्स आ रहे हैं। अगर यहाँ पर बायर सिंगल हुए हैं तो लाइक नीचे भी जा सकते हैं, वो यहाँ से लो लगा सकते हैं मार्केट। ओके गाइस वेट कर लेते हैं, उसका फिर से ब्रेकआउट कर रहे हैं उसके विक का, जहाँ पर मेरी हॉरिजॉन्टल लाइन है, और लाइक उसके नीचे ही क्लोजिंग कर रहे हैं वो।
ओके ओके, उसके भी नीचे इन्होंने क्लोजिंग किया है। तो गाइज़ अभी वेट कर लेते हैं कि क्या हो रहा है। पीछे सेलर भी रिट्रेसमेंट बने हुए हैं, बट यहाँ पर एक ट्रेड हो सकती है पुट की, बट मैं नहीं ले रहा हूँ। ओके, क्योंकि single candle red candle retracement बन सकता है मार्केट में, बट यहाँ से एक ट्रेड हो सकती थी डाउन की, जहाँ पर मेरी हॉरिजॉन्टल लाइन है उसके ऊपर से, बट नहीं ले रहे हैं गाइस, क्योंकि बायर्स का मूड कभी भी घूम सकता है ना, otc market है। तो अभी देख लेते हैं, दो ट्रेड और लेंगे उसके बाद क्लोज़ कर देंगे, क्योंकि मैंने थर्ड ट्रेड भी ले लिया है। ओके, पांच ट्रेड ही लेंगे आज, हर बार की तरह पांच ही ट्रेड्स लेंगे यहाँ पर। इसकी क्लोजिंग देख लेते हैं कहाँ पर हो रही है, उसके बाद अगेन हम ट्रेड करेंगे अपनी। ओके, उसका ब्रेकआउट कर रहे हैं ये। ओके ओके, और उन्होंने कर भी दिया है। एंड लेफ्ट लेग में क्या है कि स्ट्रॉन्ग। ओके, सो यहाँ से मैंने एक ट्रेड लिया है कॉल की। देखो कि ये लॉस भी हो सकता है गाइज। ओके, रेड कैंडल का 50% है वहाँ पर, और मैंने ट्रेड क्यों लिया है, क्योंकि अपने हाई का वो ब्रेकआउट करने के लिए यहाँ पर गैप डाउन किया है, ऐसा मुझे लग रहा है यहाँ पर। और ये मेरी अभी फोर्थ ट्रेड है, और देखा जाए तो यहाँ पर गैप डाउन की आवश्यकता शायद नहीं थी बायर्स को, क्योंकि ऑलरेडी वो स्ट्रॉन्ग है, वो स्ट्रॉन्ग है, तो लाइक गैप डाउन की नीड तो नहीं थी, बट वेट कर लेते हैं यहाँ पर, वो अपने हाई का भी ब्रेकआउट करने के लिए गैप डाउन कर सकते हैं। बट देखा जाए तो लेफ्ट लेग में स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल का 50% है, जहाँ पर मैंने अभी हॉरिजॉन्टल लाइन रखा है। तो गाइस वेट कर लेते हैं इसकी क्लोजिंग का, एंड एक और ट्रेड लेंगे, उसके बाद क्लोज कर देंगे। ओके, ये गलती हो जाती है सभी से। ओके, अभी देख लेते हैं। ओके ओके, सो यहाँ से ट्रेड मैंने प्लेस कर दी है कॉल की। ओके गाइस, यहाँ से मैंने कॉल की ट्रेड प्लेस कर दी है, और ये कैंडल को ग्रीन बनना है, और दो ट्रेड मैंने लिया है, जो लॉस हुआ है उसको रिकवरी के लिए मैंने लिया है। ट्रेड यहाँ पर विन हो जाएगी, एंड वेट कर लेते हैं इसकी क्लोजिंग का। ओके सो गाइज ये ट्रेड भी विन हो गई है, एंड एम टी जी ट्रेड मैंने यहाँ पर प्लेस किया था, और पांच ट्रेड मेरी हो गई है आज की। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, good bye. Channel पर नया होगा सब्सक्राइब कर लेना, एंड मिलते हैं अगली वीडियो में।